जय हिंद साथियों, सैनिक समाचार में आप सभी का स्वागत है। साथियों, कई पूर्व सैनिकों व फैमिली पेंशनर की लास्ट एक या दो महीने से पेंशन नहीं आई। पेंशन नहीं आने का मुख्य कारण यह है कि कहीं आपका पेंशन का बैंक से स्पर्श में माइग्रेशन अंडर प्रोसेस तो नहीं। यस, इसके पीछे मेनली यही कारण हो सकता है, लेकिन आपके पास माइग्रेशन की कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आई है। कोई बात नहीं, इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि आपकी पेंशन का बैंक से स्पर्श में माइग्रेशन हुआ है या नहीं, और यदि माइग्रेशन हो गया है तो आपका स्पर्श PPO नंबर क्या है। साथियों, माइग्रेशन का स्टेटस चेक करने का ऑप्शन पीसीडीए पेंशन की वेबसाइट के ऊपर दिया हुआ है। आप पीसीडीए पेंशन की वेबसाइट को किसी भी ब्राउज़र में ओपन करें, उसके बाद आप जब नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आपको माइग्रेशन इनटू स्पर्श ऑप्शन लिखा हुआ मिलेगा। उसके नीचे आप देख पा रहे हो आपको चेक स्टेटस लिखा हुआ है। आपने सबसे पहले चेक स्टेटस के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप चेक स्टेटस पे क्लिक करेंगे तो आप ये विंडो अपने स्क्रीन पे देख पाएंगे, जिसके अंदर सबसे पहले लिखा हुआ है select option for search Sparsh PPO. आप जैसे ही उस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको ड्रॉप डाउन में तीन ऑप्शन दिखाई देंगे। Number one E PPO number, number two IC number, regiment number या जीपीएफ नंबर, और जो लास्ट ऑप्शन है वो बैंक अकाउंट नंबर। आप अपने पेंशन का माइग्रेशन का स्टेटस इन तीन में से किसी भी एक ऑप्शन के द्वारा चेक कर सकते हो। जो भी आपके पास ऑप्शन रेडीली अवेलेबल है उस ऑप्शन को सेलेक्ट करिए और उसकी वैल्यू आप नीचे एंटर ऑप्शन वैल्यू में डालिए और नेक्स्ट आप इमेज वेरिफिकेशन करिए और सबमिट करिए। यदि आपका माइग्रेशन बैंक से स्पर्श में हो चुका है तो यहाँ पे स्टेटस में शो करेगा आपका PPO नंबर, जो स्पर्श का PPO नंबर है वो, आपका बैंक अकाउंट नंबर, आपका आर्मी नंबर, और इस जानकारी से आप ये कंफर्म हो सकते हैं कि मेरा पेंशन का माइग्रेशन बैंक से स्पर्श में हो चुका है और इस प्रोसेस में एक या दो महीना लगता है, इसलिए आपकी पेंशन है जो टेम्परेरी तौर पर बंद हो रखी है। और जैसे ही माइग्रेशन कंप्लीट होने के बाद में आपके पास में यूज़र नेम, पासवर्ड और आपके द्वारा पीडीवी करने के बाद आपकी पेंशन एरियर के साथ आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगी। साथियों, ये थी आपके लिए एक संक्षिप्त जानकारी। आशा करता हूँ आपको मदद मिलेगी। इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में फिर से चर्चा होगी एक नई जानकारी के साथ। आपके अपने सैनिक समाचार चैनल पर जुड़े रहें और अपडेटेड जानकारी लेते रहें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।